नमस्कार, आइए आज बात करते हैं एक नया सीरीज़ जो हम लोग आप लोग के लिए शुरू कर रहे हैं और इस सीरीज़ को हम गायनेकोलॉजिकल टॉपिक्स पे लेकर आ रहे हैं क्योंकि मैं dr GSS Mohapatra एक senior gynaecologist, laparoscopic surgeon, robotic surgeon and मेरा स्पेशलाइजेशन है Endometriosis. तो इस डिजीज़ से लेते हुए काफ़ी सारे गायनिक डिजीजेस के ऊपर हम डिस्कस करेंगे, लेकिन एक सिंप्लीफाइड तरीके से, और चार डिफरेंट लैंग्वेजेस में हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं, इंग्लिश, हिंदी, बंगाली एंड ओरिया। तो ये आपके लिए हिंदी का प्रेजेंटेशन है। तो तो व्हाट इज endometriosis, वहां से शुरू करते हैं। Endometriosis क्या है और Endometriosis के सिम्टम्स क्या हो सकते हैं, आज का वीडियो इसी टॉपिक पे होगा। सो दैट नेक्स्ट टाइम कोई और टॉप Endometriosis का डायग्नोसिस और उसके अलावा नेक्स्ट एंड treatment और काफ़ी सारे डिजीजेस डिस्कस करेंगे। आज Endometriosis के सिम्टम्स क्यों होते हैं, कैसे होते हैं, उनको हम लोग डायग्राम के द्वारा देखने की कोशिश करेंगे। So if I if I take you to the pen, तो अगर देखेंगे आप, जस्ट ए मिनट, मैं आपके लिए ये इरेज कर देता हूं एंड दोबारा से ड्रॉ करते हैं। सबको पता है पेशेंट का एक यूट्रस होता है, राइट? सो हर फीमेल का एक यूट्रस होता है। ये यूट्रस का निचला हिस्सा है, यहाँ पे दो ट्यूब्स होते हैं एंड यहाँ पे दो ओवरीज होते हैं, राइट? नाउ यूट्रस का निचले वाला हिस्सा से निकलता है वजाइना, और यूट्रस के सामने होता है जहां पेशाब स्टोर होता है, उसको हम लोग यूरिनरी ब्लैडर बोलते हैं। एंड यूट्रस के पीछे जाता है इंटेस्टाइन, जहां से आप जो खाना खाते हैं वो पैखाना में कन्वर्ट होके निकलता है। इंग्लिश में इसको सिग्मॉइड, नीचे वाले पार्ट को रेक्टम बोला जाता है। नाउ हर मेंसेस में हमको पता है पेशेंट का एक अंदर का लेयर होता है यूट्रस का, गर्भाशय का, जो बच्चादानी बोला जाता है, उसको हम एंडोमेट्रियम बोलते हैं। ये एंडोमेट्रियम क्या होता है ना, हर मेंसेस के दौरान वेजाइना के थ्रू निकल जाता है। नाउ कुछ अमाउंट ऑफ ब्लड वापस अंदर चला जाता है into the muscles of the uterus, जिसको हम adenomyosis बोलते हैं। हम किसी और एपिसोड में इसके बारे में डिस्कस करेंगे। And some amount of the blood वो यहाँ से ट्यूब्स के अंदर जो ओपनिंग है फैलोपियन ट्यूब्स के द्वारा ट्यूब्स के ऊपर डिपॉजिट हो जाता है, इसको हम हेमेटोसैल्पिंक्स बोलते हैं। वो जाके ओवरी के ऊपर डिपॉजिट हो जाता है, तो हम उसको चॉकलेट सिस्ट बोलते हैं, एंडोमेट्रियोमा बोलते हैं, एंडोमेट्रियो एंडोमेट्रियोटिक सिस्ट भी बोलते हैं। दैट इज तो स्टेजेस ऑफ Endometriosis, अगर स्टेज वन टू थ्री फोर है तो स्टेज थ्री में चॉकलेट सिस्ट अपीयर करते हैं। और स्टेज फोर जाके ये जो ब्लड यहाँ से ट्यूब्स के द्वारा बाहर पेट के अंदर गया, ये जाके यूट्रस और इंटेस्टाइन जो खाने का जो नली है उसके बीच में डिपॉजिट हो जाता है। उस जगह को हम पाउच ऑफ डॉगलस बोलते हैं। या तो इंटेस्टाइन जो जाता है उस पर चिपक जाता है ब्लड स्पॉट्स, जिसके चलते ये जो इंटेस्टाइन है ना ये यूट्रस के पास खींचा चला आता है। तो इमेजिन कीजिए बॉडी का कोई पार्ट अगर यूट्रस के तरफ खींचा चले जाए तो वो जो इन्फ्लेमेशन है, जो फाइब्रोसिस है, उसके चलते पेशेंट को सीवियर पेन होता है। और ये यूट्रस और ओवरी में देखिए रिलेशनशिप, जैसे ओवरीज और ट्यूब्स अलग हैं, इन एंडोमेट्रियोसिस क्या होता है ना, ये ओवरी यूट्रस के ठीक पीछे आ जाएगा, ये ट्यूब्स और ओवरी भी पीछे आ जाएगा, दोनों यहाँ पे चिपक जाएंगे यूट्रस के ठीक पीछे, एंड उसको हम लोग किसिंग ओवरीज बोलते हैं। ओवरीज ईच अदर को एडहेरेंट हो जाते हैं। तो अब जितने सारे जगह पे वो डिपॉजिट हुआ उसी को लेके पेशेंट को सिम्टम्स नजर आएंगे। सो, अगर वो यूरिनरी ब्लैडर पे डिपॉजिट होता है तो पेशेंट को मेंसेस के दौरान यूरिन पास करने में सीवियर पेन होता है, डिसयूरिया बोला जाता है। अगर ओवरी पे डिपॉजिट होता है तो चॉकलेट सिस्ट बोला जाता है। ट्यूब्स पे डिपॉजिटेड होता है तो हेमेटोसाल्पिंक्स, जिसके चलते पेशेंट का प्रेगनेंसी रहने में प्रॉब्लम होता है। और अगर वो यूट्रस के अंदर मसल वाले लेयर्स पे चला जाता है तो सीवियर पेन ड्यूरिंग मेंसेस होता है। और इंटेस्टाइन, और अगर इंटेस्टाइन और यूट्रस के भीतर जो वाला स्पॉट है वहाँ पे, तो जब मेल ऑर्गन लिंग जाता है और उनका इंटरकोर्स होता है तो डीप डिस्पेरोनिया, मतलब यूट्रस के जो अंदर वाला हिस्सा है वहाँ पे वो पेशेंट को सीवियर पेन होता है, सीवियर पेन, उसको डीप डिस्पेरोनिया बोला जाता है। सो एंडोमेट्रियोसिस को अगर हम लोग देखें तो we can easily tell that it is a disease of D's, dysuria मतलब पेशाब वाले रास्ते पे सीवियर पेन ड्यूरिंग मेंसेस, डिस्चेजिया मतलब पैखाना पास करते वक्त मेंसेस के दौरान severe pain, dyspareunia deep dyspareunia मतलब जब हस्बैंड के साथ, जो मेल पार्टनर के साथ रिलेशनशिप रखा जाता है तो सीवियर पेन होता है। और ड्रेडेड एंडोबेली मतलब पूरा के पूरा महीना पेशेंट को लगता है जैसे पेट मेरा सूजा हुआ है, फूला हुआ है, अच्छा नहीं लगता है, मैं चल नहीं पा रही हूँ, ऑफिस नहीं जा पा रही हूँ, दीवार पकड़ के चलना पड़ता है। पेन हर वक्त एंडोमेट्रियोसिस में सीवियर डिग्री का ही होता है। एंड पेन मेंसेस के काफ़ी पहले भी शुरू हो सकता है, मेंसेस के दौरान भी रह सकता है, एंड मेंसेस के बाद भी कंटिन्यू कर सकता है। तो ये रहा आज के लिए हमारा ये topic in short, the symptoms of endometriosis क्या क्या हो सकते हैं। आशा करता हूं आप सबको ये पसंद आया होगा। नेक्स्ट टाइम हम लोग कोई एक कोई we will go into the diagnosis of endometriosis कि उसको डायग्नोज कैसे किया जाता है, आजकल लेटेस्ट गैजेट्स क्या आ रहे हैं, एंड फिर फर्दर काफ़ी सारे डायग्नोज डिजीजेस भी हम कवर कर देंगे। नमस्कार, थैंक यू.